नमस्कार मित्रों, आप सबका हमारे इस YouTube channel Astro CP Tripathi में बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, आज पुनः हम आप लोगों के बीच एक नई जानकारी के साथ, रोचक जानकारी के साथ आप लोगों के बीच उपस्थित हैं। दर्शकों, शनि मंदिर जा रहे हैं तो यह सावधानी जरूर बरते, वरना पछताएंगे। वो कौन सी सावधानी है? तो दर्शकों, सात प्रकार की सावधानी है। शनि मंदिर में अगर जा रहे हैं शनि भगवान का दर्शन करने के लिए तो सात प्रकार की सावधानी जरूर आप रखें, नहीं तो पछताना पड़ सकता है। दर्शकों, कई लोग भगवान शनि के मंदिर जाते हैं, परंतु परंपरा के अनुसार कुछ सावधानी रखना जरूरी होता है। और भी कई प्रकार की बातें हैं जिनका ध्यान रखना होता है, अन्यथा शनि महाराज कब नाराज होकर के आपके लिए संकट खड़ा कर दे यह कहा नहीं जा सकता। तो आइए जानते हैं कि शनि मंदिर जाने और उनके दर्शन करने के क्या नियम हैं। दर्शकों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, घंटी के निशान को टच कर लीजिए और ऑल दबा दीजिए ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन के रूप में प्राप्त हो जाए। दर्शकों, ऐसा शास्त्रों में कहा जाता है या मान्यता है कि शनि मंदिर में भगवान शनिदेव की प्रतिमा की आंखों में आंखें डालकर देर तक नहीं देखना चाहिए। दर्शन कर सकते हैं परंतु उनके प्रति श्रद्धा का भाव होना चाहिए। दर्शकों, सबसे प्रथम तो ये जान लीजिए कि शनि भगवान के आंखों से आंखें मिलनी ही नहीं चाहिए, शास्त्रों में ये वर्णन है। दूसरी बात, शनिदेव पर तेल चढ़ाना चाहिए, परंतु इस बात का ध्यान रखें कि वह तेल इधर उधर ना गिरे और ख़राब तेल ना हो, अच्छे तेल का उपयोग करें। यदि छायादान कर रहे हों तो उस तेल को नहीं चढ़ाते हैं, उसे कटोरी सहित ही शनिदेव के चरणों में रख देते हैं। तीसरी बात ध्यान दीजिए, शनिदेव की मूर्ति के एक एकदम सामने खड़े होकर के कभी भी पूजा या प्रार्थना नहीं करनी चाहिए। जो कि हमने बताया आपको, शनिदेव के सामने बिल्कुल आमने सामने उनका दर्शन नहीं करना चाहिए, क्योंकि शनि की सीधी चाल आपकी सीधी दृष्टि आपके जीवन में तबाही ला सकता है। दर्शकों, शनि मंदिर में यदि बाहर कोई गरीब, अपंग या भिखारी हो तो उसे दान जरूर दे। नहीं दान दे सकते हो तो कम से कम उनका तिरस्कार नहीं करे, उनको गलत अपशब्द न बोले, वहाँ सभी से अच्छा व्यवहार करके आए। शनि मंदिर में किसी भी प्रकार की सांसारिक वार्ता ना करें, चुपचाप अपनी पूजा या प्रार्थना करने के बाद मंदिर की सीढ़ियों पर कुछ देर के लिए बैठे और घर लौट आए। दर्शकों, शनि की पूजा में दिशा का विशेष महत्व होता है। शनि को पश्चिम दिशा का स्वामी माना जाता है, इसलिए शनि की पूजा करते समय इस बात का ध्यान रखना होता है कि आपका मुख पश्चिम दिशा की ओर ही होना चाहिए। इसलिए जहाँ पर शिला रूप में शनिदेव हो वहीं जाएं, ये ज़रूर ध्यान रखें। माना जाता है कि शनिदेव को लाल रंग पसंद बिल्कुल ही नहीं है, इसलिए शनिवार को पूजा में भूलकर भी लाल रंग के फूल या कोई लाल सामग्री का इस्तेमाल नहीं करें, बल्कि उसकी जगह पर आप अपराजिता के पुष्प को भगवान शनिदेव को चढ़ाएं। भगवान शनिदेव को अपराजिता का पुष्प बहुत प्रिय है, इसलिए जब भी शनि मंदिर जाएं दर्शन करने के लिए तो आप नीला पुष्प जो कि अपराजिता का है उसे भगवान शनिदेव को अवश्य चढ़ाएं। इससे आपके मनोका मनोकामना पूर्ण होंगे, मनोरथ पूर्ण होंगे। और जितनी भी मैंने जो सावधानियां बताई है उस सावधानियों के साथ आप अगर दर्शन जाए करने जाएंगे मंदिर में तो आपको शनिदेव के दर्शन करने का फल प्राप्त होगा। तो दर्शकों, ऐसे ही जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें। अपने दोस्तों के बीच में इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।